नमस्कार, नेउज़ट्वेंटी बिहार की आवाज में आपका स्वागत है, हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ, बड़ी खबर बिहार के समस्ति पूर से आ रही है, जहां बिहार विदान सभा चुना को लेकर, जन्तादल युनाइटेड के कारकरताओं ने सुमबार 7 सितंबर 2020 को पार्टी सुप्रीमो वं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की वर्चुल रैली के साथ, अपने चुनावी अभियान का आगाज किया, राजदानी पटना स्थित, जदियों मुख्याले में बने नव निर्मित कर पूरी सभागार के मं दिया है, माना यह भी जा रहा था कि इस मंच से मुख्यमंत्री कुछ बड़ी घोशनाएं कर सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, इसी क्रम में हसनपुर के लोहिया आश्रम में हसनपुर विधानसभा के जद्रियों कारेकरताओं ने वर्चुल सनवाद को सुना, मुक तक बने रहिए, बिहार की आवाज के साथ, नमस्कुर अब इत्यादी चीजों से मिलते हैं तो उस काम लोग लगतार कर रहे हैं, अगर लगता है कि हसनपुर में कोई काम हम लोगों के लाइक छुटा हुआ है, तो आप लोग भी बता सकते हैं, उसको हम लोग अपने सरकार तक पहुचा करके उस चेत की विकास में लगे रहेंगे. पानी लग गया तो अब सारे सरक में काम लग गया है आप देखे हो येगा कि सभी में रोडा पथर गिर गया है कि समभीजक आप जो है सब जगह अपना काम सुप्रारम कर दिया है और जो सभी सरक निर्मान हो जाएगा सोचल मीडिया पे कटकले की जहां से तेजप्रता प्यादब चुनाव लरने वाले भी चुनाव लरेगा पे बाबा आपको बता देते हैं ये हम लोग को जो जनता दल उनाइटीड की पार्टी है और मानने ये मुखमंतरी दी हम लोग की रास्टी अध्यक्ष है हम लोग को वो जो है वो पार्टी नहीं है आओ जाओ भागो वाला पार्टी जो जाके पहुआ से यहां भागे आपको पता होगा कि जब अपने घर में किसी को कोई जगह नहीं मिलेगा तो दूसरे जगह क्या जगह मिलेगा तो यहां पे दूसरा कोई उमिद्वार नहीं है यहां पे जन्ता दली उनाइटिड के आपके जो अस्थानिये कार्ज करता की रुक्मने हम लोग जो आपने सेवा का अफसर दिया है तो एक सीधा राज कुमारा है हसनपूर का प्रतनिर्यूत करने के लिए आज तक हैं और